नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत हैं। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे पोधे के बारे में बताएंगे जिसका प्रियोग करके आप अपने शरीर की तमाम बिमारियों को दूर कर पाएंगे। दोस्तों वैसे तो पेड़ पोधे सभी को अच्छे लगते हैं। जैसे कि तुलसी, گिलोए, नीम जैसे पोधे ऐसे होते हैं जो आपकी शरीर की अनेक बिमारियों को दूर कर देते हैं। ऐसे ही पोधे के बारे में हम आपको बताएंगे। दोसो जिस पोधे की आज हम बात कर रहे हैं वो है पत्थर चट्टा का पोधा आप में से तमाम लोगों ने अपने घरों में पत्थर चट्टा का पोधा लगा रखा होगा जो ना सिर्फ दिखने में खुबसूरत होता है बलकि सेहत के लिए काफी फायदेमंद भी होता है दोसो ऐसे तमाम पेड पोधे हैं जिने हम अपने घर के आसपास जरूर देखते हैं और उन्हें निहारते भी हैं लेकिन उनकी खुबियों को नहीं जानते दोसो ऐसे पोधों में पत्थर चट्टा भी एक ऐसा पोधा है जिसके प्रियोग करने से आपके शरीर की अनेक बिमारिया ठीक हो जाती हैं दोस्तो पत्तरचटा में काफी ओशदिय गुण पाये जाते हैं और इसका प्रियों कई तरह की बिमारियों की दवा बनाने में भी किया जाता है पत्तरचटा के इलावा इसे air plant भी कहा जाता है life plant भी इसका नाम है और magic leaf भी इसे कहा जाता है आर्वेद में इस पोधे को भशं पत्री, पाशान भेद और पण पुट्टी के नाम से भी जाना जाता है और भी इसके बहुत सारे नाम है दोस्तो इस पोधे की पत्तियां स्वाद में खटी और नमकीन होती हैं बस आपने इस पोधे की एक पत्ती का ही सेवन करना है यदि आप इस पोधे की एक पत्ती का भी सेवन कर लेते हैं तो दोसों आपके शरीर की अनेक बिमारियां सही हो जाती है जैसे कि यदि आपको पत्री बनती है किड़नी में पत्री है आपको तो वो पत्री इससे ठीक हो जाएगी किड़नी में पत्री होने पर दोसो आपने इसके एक पत्ते का सेवन करना है सुबह खाली पेट इसका एक पत्ता ही आपकी पत्तरी को तोड़ तोड़ कर बहा निकाल देगा मुत्रमार्ट के द्वारा दोस्तो इसका आपने 15 दिन सेवन करना है तो आपकी जो पत्तरी है वो निकल कर बहार आ जाएगी दोस्तो जिन लोगों को घाव है या कहीं पर सूजन है तब आप इस पोधे का प्रियोग करें घाव को भनने के लिए आप इसके पत्ते को पीस कर लेप बना कर लगा सकते हैं तो आपका घाव बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तो जिन लोगों को BP की समस्या है हाई बलड प्रेशर रहता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए आप पत्थर चट्टा का एक पत्ता हर रोज खाएं आपको 15 दिन में असर दिखाई देगा आप इसका प्रियोग मुत्र विकारों को सही करने के लिए भी कर सकते हैं दोस्तो जिन लोगों को फोडो का इलाज करना है वो पत्थर चट्टा का प्रियोग कर सकते हैं ये डायवटीज को भी कंट्रोल करने का काम करता है सिर में दर्द है आपको सिर दर्द को सही करना है तब आप इस पत्ते का लेप त्यार कर सकते हैं एक पत्ते का लेप बहुत है आपके सिर दर्द को सही करने के लिए बस सिर दर्द में आपने क्या करना है इस पत्ते का लेप बना कर सिर पर लगाना है तो आपका जो सिर का दर्द है वो बिल्कुल सही हो जाएगा आखों के लिए बहुत ही लावकारी है दोसो यदि आप इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करते हैं, तो आपकी आँखों की कमजोरी दूर हो जाएगी, आँखों से कम दिखाई देता है, आँखों की रोशनी कम है, तो आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें. खुनी दस्त में भी ये आपको राहा दिलाता है किड़नी को भी ये बहुत ही healthy बना देता है दोस्तो जिन लोगों को दिल की बिमारी है heart attack आने का डर है वो लोग भी इसका 7 हर रोज कर सकते हैं कॉलेस्टोल जिनका बड़ा हुआ है कॉलेस्टोल को कंट्रोल करने के लिए आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें दोस्तो जिन लोगों का मुटापा बढ़ गया है मुटापे को कंट्रोल करने के लिए भी आप इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करें और दोस्तों, जिन लोगों के पेट में गरबड़ी है, पाचन तंतर सही नहीं है, एसिडिटी बनती है, गैस बनती है, तब भी इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करें, तो आपकी ये तमाम बिमारियां दूर हो जाएंगी, जिन लोगों को जोडों का दर्द रहता है, कमर मे दर्द रहता है, या टांगों में दर्द रहता है, गुटनों में दर्द रहता है, वो लोग भी इसका प्रियोग कर सकते हैं, दोस्तों, कमर में दर्द के लिए आपने क्या करना है, इसका एक पत्ता लेना है, उसे तावे पर गरम कर लें हलका सा, और उस पे सरसो का तेल ल दर्द है या कमर में दर्द है या हाथ-पैर जहां पर भी डर्द है तो आपने इसके पत्ते को इस तरह से बांधना है और एक पत्ता डेली나 खाना भी तो आपको काफी फायदे मिलेंगे, आपके जोडों का दर्द सही हो जाएगा, घुटनों में दर्द नहीं होगा, कमर में दर्द नहीं होगा, तो सारे दर्दों से आपको निजात मिल जाएगी, दोस्तों यदि आप इस पत्ते का सेवन करते हैं तो आप हश्ट-पुष्ट जी एंगे आपको कोई भी भीमारी नहीं होगी किड़नी की भीमारी, किड़नी में पत्री, जोडों का दर्द, सीरमें दर्द कभी नहीं होगा। दोस्तों आपने इस पत्ते का सेवन करना है चबा चबा का सुबे खाली पेट और उपर से एक गिलास आपने गुनगुना पानी पी लेना है या फिर इसका काड़ा बना कर आप सेवन कर सकते हैं दोनों तरीकों से आप सेवन कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको भी ये सारी समस्याइं हैं तो आपने एक पत्ता इसका हर रोज खाना है चबा चबा कर सुबह खाली पेट इसके इस तरह प्रियोग करने से आपके तमाम बिमारियां दूर हो जाएंगी तो दोस्तों यदि आपको भी ये सारी समस्याइं हैं तो अपनी समस्याओं को ठीक करने के लिए अपने लिए फायदा उठाएं तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकन है उसे भी दबा दे ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों